Welcome to INEXT exam. आज है 21 अक्टूबर 2022 और 21 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। विश्व के सामाजिक आर्थिक विकास में आंकड़ों के योगदान का जश्न मनाने के लिए हर साल 20 अक्टूबर को ये विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। अब यहां पे ध्यान रखना है, ये विश्व सांख्यिकी दिवस है, ये 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। इंडिया में जो भारत में सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? 29 जून को। तो भारत में 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है और ये है विश्व सांख्यिकी दिवस, ये 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। अच्छा, 20 अक्टूबर को ही अंतर्राष्ट्रीय रसोईया दिवस भी मनाया जाता है और 20 अक्टूबर को ही वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे मनाया जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस ये हड्डियों से संबंधित बीमारी होती है। अच्छा, अभी 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को ही विश्व मुस्कान दिवस भी मनाया गया। 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया। 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। 12 अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस मनाया गया। 13 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। 14 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय एक कचरा दिवस मनाया गया। 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस और ग्रामीण महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। 17 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया। तो अक्टूबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किसे रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी अरमाने गिरिधर, इनको भारत सरकार ने नए रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, यहाँ पे एक नाम लिखा है संजय मल्होत्रा। संजय मल्होत्रा को राजस्व विभाग का सचिव अपॉइंट किया गया है। तो इन दोनों लोगों का नाम आप याद रखिए, संजय मल्होत्रा ये राजस्व विभाग में सचिव बने हैं और अरमाने गिरिधर ये रक्षा सचिव बने हैं। अच्छा, अभी अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में अरुण बंसल को नियुक्त किया गया। भारती दास ने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है। बीसीसीआई के 36वें अध्यक्ष के रूप में रोजर बिन्नी को चुना गया। पेटीएम पेमेंट बैंक ने दीपेंद्र सिंह राठौर को अंतरिम सीईओ के रूप में नियुक्त किया। किशोर कुमार पोलुदासु को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया और अश्विनी कुमार को दिल्ली सरकार के गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा देसा में नए रणनीतिक हवाई अड्डे का शुभारंभ किया? तो अभी गुजरात में बनासकांठा जिले में देसा में प्रधानमंत्री मोदी ने नए रणनीतिक हवाई अड्डे का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, अभी बारहवां डिफेंस एक्सपो गुजरात के गांधीनगर में शुरू हुआ। गुजरात का मोढेरा भारत का पहला ट्वेंटी फोर बाई सेवन सौर ऊर्जा संचालित गाँव घोषित हुआ है। गुजरात के मुख्यमंत्री ने इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना की शुरुआत की। सब्सिडी के साथ सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य गुजरात बना है। गुजरात पुलिस की एएफआईआर प्रणाली का उद्घाटन गृह मंत्री अमित शाह ने किया है। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 की मेजबानी गुजरात ने की है और स्टील स्लैंग से बनी भारत की पहली सड़क का उद्घाटन सूरत में हुआ है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। गुजरात में सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेपी मॉर्गन इंडिया के प्रमुख कौन बने हैं? तो अभी Kaustubh Kulkarni JP Morgan India के नए प्रमुख बने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी विनायक गोडसे को भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की निदेशक मृणालिनी श्रीवास्तव बनी है। देश के अगले chief justice D Y Chandrachud बने और ए एन गोपाल कृष्णन ने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नई धन वर्षा योजना शुरू की है? तो ये एलआईसी ने एक नई धन वर्षा योजना शुरू की है। इसमें क्या है, लाइफ में सिर्फ एक बार प्रीमियम देना है और जब मैच्योरिटी होगी तो आपको मैच्योरिटी मिलेगी और अदर कवर भी आपको मिलेंगे। तो ये एलआईसी ने एक नई धन वर्षा योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, एलआईसी इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 सितंबर 1956 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? एम आर कुमार। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी कौन है? बीसी पटनायक। कौन है? बीसी पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया? तो आईआरएस अधिकारी हैं साहिल सेठ, इन्होंने अपनी नई पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी शशि थरूर ने एक नई किताब अंबेडकर अ लाइफ लिखी। सोजर्ड मारिन ने एक नई किताब बिल पावर लिखी है। Indian banking in retrospects 75 year of independence नामक पुस्तक आशुतोष रारावेकर ने लिखी है। अमित सिन्हा और जॉय भट्टाचार्य द्वारा लिखित पुस्तक do different the untold Dhoni नामक पुस्तक का विमोचन किया गया। अच्छा, the journey of a nation 75 years of Indian economy ये पुस्तक संजय बारू ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 23 वर्ल्ड चैंपियनशिप में मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो अभी Sajan Bhanwal under 23 world championship में मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। स्पेन में अंडर 23 वर्ल्ड चैंपियनशिप में साजन भनवाल ने पहले भारतीय ग्रेको रोमन पहलवान बनकर रिकॉर्ड बनाया है। अच्छा, भारतीय ग्रेको रोमन पहलवान का मतलब क्या है? ग्रेको रोमन, तो ये कुश्ती का एक रूप होता है ग्रेको रोमन। इसमें क्या होता है, पहलवान को अपने शरीर के ऊपरी हिस्से का उपयोग करना होता है, बॉडी के नीचे पार्ट का यूज नहीं करना होता है, कमर से ऊपर के हिस्से का यूज करना होता है कुश्ती लड़ने के लिए। तो ये कुश्ती का एक टाइप है ग्रीको रोमन। तो ये पहले भारतीय ग्रीको रोमन पहलवान बने हैं साजन बर्नवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया? तो अभी तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अच्छा, अभी तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य अधिसूचित किया। पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया। तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी। तमिलनाडु सरकार ने नंजरायन टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। अच्छा, पूरे देश में तमिलनाडु मछली के उत्पादन में नंबर वन पे है। अब ध्यान रखना, मछली के उत्पादन में तमिलनाडु नंबर वन पे है और पूरे दुनिया में मछली के उत्पादन में चाइना नंबर वन पे है। अच्छा, पूरे दुनिया में मछली के उत्पादन में इंडिया कौन से नंबर पे है? तीसरे नंबर पे है। अच्छा, फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश नंबर वन पे है, सब्जियों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश नंबर वन पे है और चीनी के उत्पादन में महाराष्ट्र नंबर वन पे है। अच्छा, अभी खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया था, उसमें तमिलनाडु टॉप पर रहा था। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है और अभी तमिलनाडु ने तमिल थाई वज़थु को अपना राजकीय गीत घोषित किया था। तमिल थाई वज़थु, इसको तमिलनाडु ने अपना राजकीय गीत घोषित किया था। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा mission school of excellence launch किया? तो अभी गुजरात के गांधीनगर में प्रधानमंत्री मोदी ने mission school of excellence launch किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस ये दस हजार करोड़ रुपए की परियोजना है और ये परियोजना स्कूलों के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए है। जैसे स्कूलों में स्मार्ट क्लास होनी चाहिए, स्कूलों में प्रॉपर लैब्स होनी चाहिए, यानी कि स्कूलों का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बेहतर होना चाहिए। इसके लिए है ये मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस योजना। इसे प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात के गांधीनगर में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सीएमडी कौन नियुक्त हुए हैं? तो अभी प्रदीप खरोला भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सीएमडी नियुक्त हुए? तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रदीप खरोला और यही भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सीएमडी अपॉइंट हुए। अब भारत व्यापार संवर्धन संगठन, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1977 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दिया? तो अभी यूके की प्राइम मिनिस्टर बनी थी लिज ट्रस और इन्होंने प्रधानमंत्री बनने के 45 दिन के बाद ही इस्तीफा दे दिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं लिज ट्रस, ये मात्र यूके की 45 दिन प्राइम मिनिस्टर रही और इकोनॉमिक कंडीशन न सुधार पाने की वजह से इन्होंने यूके के प्राइम मिनिस्टर के पद से इस्तीफा दे दिया। तो ये अब यूके में सबसे कम समय तक प्राइम मिनिस्टर रहने वाली व्यक्ति बन गई हैं। अच्छा, अभी उल्फ क्रिस्टरसन स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए। अब्दुल लतीफ राशिद ये इराक के नए राष्ट्रपति चुने गए। कैप्टन इब्राहिम त्रोरे ये बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए। चाड के प्रधानमंत्री अल्बर्ट पाइमी पाड़के ने इस्तीफा दिया। जियोर्जिया मेलोनी ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी। और माली की सेना ने कर्नल अब्दुलाय माइगा को अपना अंतरिम प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां आयोजित किए जाएंगे? तो अभी मध्य प्रदेश में पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स आयोजित किए जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये मध्य प्रदेश के आठ जगहों पर होंगे पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स। अब मध्य प्रदेश में होंगे तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। और भोपाल में क्या है? भोजताल। मध्य प्रदेश की चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश की गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी मध्य प्रदेश हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला पहला राज्य बना है। छठवीं राष्ट्रीय महिला मैराथन 2022 का आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में देश का सबसे स्वच्छ राज्य मध्य प्रदेश को घोषित किया गया। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। और अभी मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में जो नामीबिया से चीते लाए गए थे उनको छोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारतीय जन उर्वरक योजना शुरू की है? तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय जन उर्वरक योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मेलन का उद्घाटन अभी प्रधानमंत्री मोदी ने नई दिल्ली में किया और वहीं पे भारतीय जन उर्वरक योजना शुरू की है और वन नेशन वन फर्टिलाइजर को भी प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ पे लागू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार संपूर्ण टैक्सी उद्योग के लिए एक साझा ऐप लॉन्च करेगी? तो अभी गोवा गोवा गवर्नमेंट संपूर्ण टैक्सी उद्योग के लिए एक साझा ऐप लॉन्च करेगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है और इस ऐप का नाम होगा गोवा टैक्सी। अब गोवा तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत। और गोवा के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई। अच्छा, अक्टूबर 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में किया जाएगा। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य गोवा बना। साओ जुआओ फेस्टिवल ये गोवा में मनाया गया। बारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप गोवा में हुई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गोवा में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया है। अच्छा, गोवा स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तेईस मई को। और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है गोवा लिबरेशन डे, यानी कि गोवा मुक्ति दिवस, ये कब मनाया जाता है? ये 19 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से मुक्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो अभी नवी मुंबई में वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में उल्फ क्रिस्टरसन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए? तो अभी स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए उल्फ क्रिस्टरसन, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कट्टी बिहू त्योहार किस राज्य में मनाया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना।
आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT exam always with you. Thanks for watching.